एक आत्मी का मर्डर हो जाता है पर पुलीस का सारा डाउट उसकी वाइफ पर था इस केस का जो डिरेक्टु है यह अपना खुद काफ है और इस केस के बीच में कन्फ्यूस्ट हो जाता है हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको तो स्कारलेट लेटर यह 2004 की एक कोरियन मिस्ट्री मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ यह मुवी बहुत सारी जगा पर अन्प्रेडिक्टेबल है तो आपको आपकी सीट के एच पर रखेगी तो अंतर इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो चलागता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे बिना किस दरी के एकस्प्लेशन डारेक्टली स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम अमारे मेन कैरेक्टर किहून को देखते है किहून एक पुलिस ओफिसर था और आज एक मर्डर हुआ है इसी क्राइम सीन पर वो पहुँचता है क्राइम सीन पर एक आदमी का मर्डर हुआ है हर जगा पर बहुत सारा ब्लड पड़ा था किहुन अपने फ्रेंड से गहता है कि यही आसपास मर्डर वेपन पड़ा होगा क्योंकि जनरली मर्डर वेपन क्राइम सीन से नहीं जाता इस crime को report करने वाली इस dead body की wife थी इसका नाम है यंग ही यंग ही को question पुछने के लिए फिर police station ले जा जाता है किहुन डारेकली उसे पुछता है कि तुमने अपने husband को क्यों मारा वो कहती कि मैंना ऐसा कुछ भी नहीं किया मैं कुछ groceries लेने के लिए बाहर गई थी और वापस आई तो डारेकली उसका murder हो चुका था किहुन उसे पुछता है क्या तुम उस पर cheat कर रही थी यंग ही कहती कि अगर तुमें मुझ पर बिलियू नहीं होता तो एक shoe shop पर जा गर तुम चेक कर सकते हो वहाँ पर मैंने shoes पहने थे और pay करना ये भूल गई और भी question पूछने से पहले किहुन ने उसे coffee के लिए पूछा वो जब बनाने के लिए गया और वापस आया तब तक यंग ही सोच चुकी थी इसके बाद movie में हम हमारी और एक main character को देखते हैं इसका नाम है गाही किहुन रात में गाही से मिलने के लिए उसके बार में आया हुआ था इसके बाद दुनों intimate हो जाते हैं अगली सुबा हमें किहुन का घर दिखाया जाता है और इसकी wife अलग है इसका मतलब वे गाही के साथ उसका affair चल रहा था आज उसकी और उसके wife की doctor के साथ appointment थी क्योंकि उसकी wife pregnant भी है जिस तरीके से अपनी wife से बात करता है इससे हमें पता चलता है कि उनके marriage में कोई भी problem नहीं थी Nixon में सारे police officer यंगी के husband के murder के बारे में बात कर रहे थे एक नहीं कहा कि यंगी ने बहुत सरे abortion करवाए हुए थे जो उसके husband को पता नहीं था चायद उसका कोई affair होगा हमें इसके बारे में और भी जानना चाहिए किहुन कहता है उस पर नज़र रखने के लिए हम कुछ लोग को लगा देते है किहुन को गन का बहुत ही शोग था इसे dismantle कर अगर फिसे assemble वो सिफ 20 सेकंड में कर लेता था उसके friend ने उसे का हम कभी भी इस गन का use नहीं करते है तुम ये सब चीज़े क्यों करते हो किहुन कहता है मुझे गन बसन है सिफ इसी वज़े से मैंने forces join की थी नेकसिन में हम देखते है किहुन अपनी वाइफ के साथ डॉक्टर के पास आया हुआ था नर्स उन्हें सब कुछ रिपोर्ट्स विगरा दिखा दिया बोलने बोलने में बोलके कि फिर इसे abortion करना सही नहीं होगा आप अपने बच्चे का अच्छे से खैल रखेगा इसका मतलब किहुन की वाइफ ने अल्रीडे एक abortion किया हुआ था किहुन को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है ये सुनकर उसे बहुत ही बुरा लगा पर इस बात को पूरी तरीए से इग्नोर कर देता है जिसा आदमी को यंगी ने पैसे दिये थे इससे जाकर पुलिस पकड़ लेते उससे पुलिस ने बहुत सारे question पूछे पर वो कुछ भी नहीं बता था किहुन ने तो उसे मारा भी था फिर भी ओग कुछ भी नहीं बताता रात में हम देखते हैं किहुन का जिसके साथ अफेर है की ही इसे अचानक से पेट में दर्द होने लगता है उसने pregnancy की test ली तो वो pregnant थी यंगी की husband के autopsy की report आ चुके थे तो किहुन यंगी से मिलने के लिए उसके पास गया यंगी का एक photo studio है वो से कहती है अगर आप लोगों का album देखे तो उससे बहुत सारी चीज़ी imagine कर सकते हो जैसे कि ये family यहाँ पर मुझे लगता है कि इनका बेटा military में होगा जब वो वापस आया तो सारी family ने vacation ली है उसके साथ उसकी girlfriend भी है जो आज बहुत ये awkward है यंगी अपने husband में कोई भी interest नहीं दिखा रही थी तो क्यों इस पर chase आता है कहता है कि क्या तुम्हें कुछ भी फरक नहीं पड़ता तुम्हारे husband की day थी heart attack की वज़े से हुई थी heart attack आया उसकी artery burst हो गए इसी वज़े से सारा blood पड़ा था यंगी कहती है marriage में बहुत सारी problems होती है पर हम इसे overlook कर देते है क्या कभी तुमने अपनी wife को hate किया है मैं भी अपने husband को बहुत ही hate करती थी पास सालोग है पर फिर भी मेरी feelings बदली नहीं रात में कीहुन घर पर है वो अपनी wife के लिए अच्छा सा cook करता है कीहुन की wife सीहुन उसे abortion के बारे में बताना चाहती थी पर कीहुन इस बात को पूरी तरीके से ignore कर देता है उसे गर पर गही का call है उसे मिलना चाहती थी पर कीहुन ने उसे पूरी तरीके से ignore कर दिया यंगी का आफेर है या नहीं इसके बारे में पुलीस बहुत सारी information निकाल रहे थे तो यंगी ने directly कीहुन को अपने आफेर के बारे में बता दिया वो गह थी कि एक आदमी मेरे स्टुडियो में आया हुआ था उसने मेरी फोटो ली वो मुझे से flir価 करता था उसने एक फोटो शुट किया जिसमें उसने सिर्फ अपने पेरों की फोटो ली इसके बाद उसके हाथ उसका चेस्ट इस तरह के से वो फोटोशिट करता था हर विग वहाँ आया करता था वो एटमेट करती है कि स्टूडियो में उसे बहुत ही अकिला महसुस होता था तो जब वो आता तो उसे बहुत अच्छा लगता उसकी कंपनी के लिए वो थैंक्फूल थी इसी तरह के से इनका अफेर हो गया था एक दिन फिर जब यंगी का हस्बन स्टूडियो में था तो उस आदमी ने जो फोटोश यंगी की ली थी यो उसने पकड़ ली एक फोटो में I love you यंगी ये भी लिखा हुआ था इस बात पर यंगी और उसके हस्बन की बीच में फाइट हो जाती है वो इसे ही वहाँ से भाग गई थी है जब वो वापस आये तो उसके हस्बन का मर्डर हो चुका था ये सब सुनने के बाद रात में कीहू अपनी वाइफ के कंसर्ट बजाता है उसके वाइफ अच्छा सा वाइलिन बजाती है कंसर्ट के बाद एक पार्टी थी और इस पार्टी में गीही भी आई गीही आकर डारेक्ली सुहून से बात करती है इससे हमें पता चलता है कि दोनों कॉलेज की फ्रेंड्स हैं कीहून भी गीही को यहाँ देखकर सप्राइस था पार्टी में गीही ने कीहून को कॉल लगया उसने का कि कोई खोई हुई चीज अगर तुम फिर से पालो तो जिस तरीके से खुशी होती है क्या मुझे देखकर भी तुम्हें उसी तरीके से खुशी हुई बात करते करते उसके पास आए उसने का क्या तुम्हें याद है हम फर्स टाइम कहा इंटिमेट हुए थे बात करते करते उसके पास आए कहा कि मैं प्रेग्नन्ट हूँ इन दोनों को पास आता देख सुहून ने देख लिया था किहुन भी गीही के पीछे पीछे गया किहुन उसे अबोर्शन करने के लिए कह रहा था पर गीही इस बात बार बहुत ज़्यादा गुसा हो के वह यहाँ से चली जाती है उसने कहा कि तुम हसी कुशे अपनी वाइफ के साथ रह सकते हो यह तुम्हारा घर नहीं तोड़ने वाली अगर मुझे प्रॉल्म होता तो सुयुन से मैं तुम्हें कभी शादी करने ही नहीं देती अगली दिन किहुन फिर से उसे मिलने के लाया उसे वो सौरी कहता है इन दोनों में बहुत फाइट हुई रोते रोते एक दुसरे के साथ ही इंटिमेट होने लग जाते है किही ने उसे पूचा क्या तुम सुयुन से प्यार करते हो किहुन ने कहा कि मैं उसे प्यार करता हूँ और वो भी मुझे बहुत प्यार करती है किहुन अपने सफाय में कहता है मैं सुहून के लिए तुम्हारे पास आता हूँ तुम्हारे साथ होने के बाद मैं अपनी मैरी लाइफ में खुश रह सकता हूँ गी ही हमेशा कीहून को अपने पास चाहती थी उसका दिल चाहती थी वो आज रात उसे उसके साथ रुखने के लिए कहती है पर किहुन रूप नहीं पाता प्रिवियस सीन में यंगी ने जिस आदमी के साथ उसका अफेर हुआ है इसके बारे में बताया वो एक्चुल में कंट्री से बाहर था जब वो वापस आता है तो किहुन उसे डारेक्ली पुली स्टेशन में लेकर आता है किहुन ने उसे बोचा कि तुमने यंगी की पिक्चर्स क्यों लिये थे इस आदमी का नाम है जंग जंग गहता है किसे के निउट फोटोस लेना कोई भी क्राइब नहीं है पर यंगी ने निउट पिक्चर्स के बारे में कुछ भी बताया नहीं था इस बात में किहुन इंटरेस्टेड हो गया वो कहता है कि आफेर कैसे हुआ इसके बारे मुझे सब कुछ बता जंग ने कहा कि मैं फोटो शूट करने के लिए हमेशा शुडियों में जाया करता था यंगी को में पसंद था तो हमेशा मुझे वो फलर्ट करती थी मुझे भी अच्छा लगने लगया था एक राद उसने मुझे बुलाया उसने कहा कि मेरा हस्बन आज घर बर नहीं है तो उसका निउर फोटो शूट उसे करना था मैंने उसका फोटो शूट तो किया और हमारे बीच में कुछ भी हुआ नहीं था इसके बाद राद में गाही कीहून को अपने आवार्मेंट में कॉल कर दिया कीहून की जगा पर सुयून वहाँ पर पहुँच गई थी वो गीही को कंफरेंट कर दिया कीहून गाही और सुयून ये सारे एक दुसरे के सामने आ गए थे सुयून ने कीहून से कहा कि अब मुझे डिवाश चाहिए नेकसिन में हम देखते हैं कीहून फेसे केस की इन्वेस्टिकेशन कर रहा था यंगी ने जिस आदमी को पैसे दिये थे उस आदमी के घर में हो घुश गया यहापर उस आदमी की गल्फरेंट के साथ वो फोटो देखता है वो आदमी फरार था तो कीहून ने उसकी गल्फरेंट से बात की गल्फरेंड ने का कि यंगी के हस्बंड ने मुझे बाई करने का ओफर दिया था वो चाहता था कि मैं उसे बेबी दू इसके बदले में मुझे बहुत सारे पैसों देने वाला था ये बाद उसके बॉइफरेंड को अच्छे नहीं लगी बॉइफरेंड को भी यंगी के हस्बंड ने यंगी पर नज़र रखने के लिए हायर किया था जब यंगी के हस्बंड को पैदा चला कि उसका अफेर चल रहा है तो इस बॉइफरेंड को बहुत डाटता है वाफ्रेंड वैसे भी यंगी के हस्बंड पर बहुत जादो गुस्सा था तो डारेटल उसने एक चीज ली उसके सर पर हो मारता है सर पर मारने की वज़े से कुछ कॉम्प्लिकेशन हुए और इसी वज़े से यंगी के हस्बंड को हर्ट अटेक आया था यह सब पता चलने के बाद कीहुन उसे अरिश कर लेता है उसे लॉंग टर्म सजा भी होगे इस केस को सौल करने की वज़े से कीहुन को मेडल दिया जाता है इतना सब कुछ होने के बाद भी कीहुन सुयून के साथ ही घर में रह रहा था उसके लिए गिफ्ट वेगरा लाता है उसे एवर्ड मिलने के बाद उसके साथ गाही थी आज गाही का बड़े है पर क्यून इसके बारे में भूल गया था ये दोनों एक लेक के पास आते हैं क्यून अपनी वाइफ को एक प्रेजन देना भूल गया था यही प्रेजन उसने काही को दे दिया वो कार की टrंग में बेटी थी और उसे किस करने लगती है उसने मजाग में गीहू को अंदर किस लिया और उनकी गाड़ी की टrंग बन हो जाती है यह दोनों इसमें लॉक्ट हो गए और यह बहार भी निकलनी पा रहे थे गाही ने मजाग में का कि अगर हमारी यहाट डेथ होगे तो सब को लगेगा कि हमने दोनों मिलकर सुसाइट कर ली है यह सुनकर कि उनको बहुत ही सवोकेटेड लग रहा था यहाँ से बाहर निकलने के वह बहुत कोशिश करता है पर कुछ भी कर नहीं पाता एक दिन बीद गया पर फिर भी वह घर नहीं आया था तो सियून ने पुलिस को कॉल कर दिया था गाड़ी में क्यून और गाही की कंडिशन बहुत ही खराब हो गई थी गाही कहती कि मैं हमेशा जाती थी कि तुम मेरे साथ रहो फाइनली मेरी विश कंपलेट हुई है एक आड़ी के ट्रंग में ही सुबा एक साथ उठे क्यून यहां मरना नहीं चाहता था वो अपनी गन लेकर ट्रंग को बहुत शूट करता है पर फिर भी बाहर निकल नहीं बाता अचानक से गाही को ब्लीडिंग होने लगे उसे यही पर मिस्कैरेज होने लग गया था गाही ने अपने लाइफ में जो भी डिसेजन लिए इस डिसेजन को रिग्रेट कर रही थी हमें पता है कि गाही और सुयून ने दोनों एक साथ कॉलेज में थे तो अब हुआ गया था इसके बारे में हमें पता चलता है एक्चोल में सुयून ने गाही की स्टूरंट थी तब ही उन दोनों में अफेर हो गया था वो दोनों एक दुसरे से बहुत प्यार करती थी उस वक्क कीहून ने गाही का बॉइफरेंड था सुयून को लगा कि अगर कीहून ने गाही से शादी कर ली तो बहुत ही अकेली पर जाएगी तो इसी वज़े से उसने कीहून के साथ अफेर कर लिया उसके साथ शादी कर ली हम देख सकते कि सुयून और गाही इन दोनों ने जो भी डिसिजन लिये ये दोनों इसे डिग्रेट कर रही थी किहुन और गी ही ये ट्रंग में थे और इसके बाद एक दो दिन बीथ गए उसके बाद पुलिस को इनकी बारे में पता चला उन्होंने जब डिक्की खोली तो किहुन अब भी जिन्दा था ब्लीडिंग की वज़े से गाही की डेथ हो चुकी थी बाहर निकलने के बाद किहुन बहुत रोता है उसने जो भी किया इस सारी बात पर उसे पच्टा आ रहा था यंगी के हजबन के मर्डर के इसकी इन्वेस्टेशन करते हैं श्यून को पता चला क्या एक्चौन में मर्डर का टाइम यह ज़रा लेट था उस आदमे ने यंगी के हजबन को जब मारा उसके बाद एक घंटे के बाद यंगी के हजबन की डेथ हुई थी इस बारे में वो बहुत सोचता है और फिर वो यंगी के पास आया यंगी भी इस बात को एडमिट करती है कि जब वो ग्रोसरी स्टोर से वापस आये तो उसका हस्बन जिन्दा था अगर उसे हस्पिटर लेकर जाती तो जी सकता था पर यंगी ने उसे मार डाला किहुन ने जिस आदमी को जेल में डाला है वो अल्रेडी जेल में जाकर आया था तो किहुन को लगता है फिससे जेल में रहना उसके लिए जादा कुछ हाड नहीं होगा कोई यंगी के बारे में किसी को कुछ भी नहीं बताएगा किहुन ने भी पुलिस का जॉब अब छोड़ दिया था यंगी का जंग के साथ अफेर था जंग ने यंगी के लिए एक फोटो में I love you लिखा था एफ फोटो किहुन फेसे यंगी को देता है कहता है कि वो अब भी तुमसे प्यार करता है तुमगर चाहो तो उसके पास जा सकती हो यंगी कहती है अगर मैं उसे प्यार करती हो तो फिर भी मैंने जो भी किया क्या सब कुछ सही था क्या सारे मेरे क्राइम्स माफ हो गए कि उनने खुद प्यार में बहुत सारी गलत चीज़ी की तो इसका वो आंसर नहीं थे पाता उसके गलत डिसीजन की वज़े से वो पूरी तरीके से अकेला पर चुका था वो रात में घर आकर बहुत रोता है और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है ये मूवी एक पॉइंट प्रेजन करते है कि प्यार में लोग गलत चीज़े कर सकते है पर फिर भी उन्हें उसे भूगत ना पढ़ता है फाइनली क्यून अकेला पर चुका था ये अंगी अपने हस्बन के मर्डर के गिल्ड में जी रही है इस गिल्ड में जीना भी एक सजा से कम नहीं था तो इसी के साथ आज का वीड़ो हम खतम करते है अगर आपको एक्स्प्लेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा वह बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल उटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोगे साथ तब तक लिए थैंक्यों और आप अपने आपका खैल रखे